यूट्यूब के hi fi study point में आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में आपके लिए लाए हैं हिंदी साहित्य का पार्ट टू, जिसमें कि आपको क्वेश्चन आंसर टेस्ट कराएंगे प्रसिद्ध लेखक और उनकी रचनाओं का, जो कि बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन आंसर टेस्ट होगा दोस्तों आपके लिए। अगर आपने हमारा पार्ट वन नहीं देखा है तो यहाँ ऊपर मैंने आई बटन में लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक कर आप देख लीजिएगा। और हिंदी साहित्य की डिटेल वाली वीडियो भी आपने नहीं देखी है तो उन्हें भी देख लीजिएगा, यहीं पर लिंक में मैंने उन्हें दे रखा है और डिस्क्रिप्शन में भी उनके लिंक दे रखे हैं। आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होंगे और पार्ट वन जरूर देखेगा। अगर आपने पार्ट वन देखा है तो उसी तरह से ये मैं आपको पार्ट टू कराऊंगा। और आपको पता है पार्ट वन में आपको दस क्वेश्चन कराए थे, उनसे संबंधित सारी डिटेल कराई थी। ऐसे ही इस वीडियो में भी मैं आपको दस क्वेश्चन कराऊंगा और उससे संबंधित सारी डिटेल कराऊंगा। तो चलिए यहाँ से इसी वजह से मैं आपको ग्यारहवां क्वेश्चन यहाँ पे दर्शाया जाएगा और ग्यारहवें क्वेश्चन से हम शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी रचना जयशंकर प्रसाद की नहीं है? यानी कि जो जयशंकर प्रसाद एक प्रसिद्ध लेखक हैं छायावादी युग के, उनकी रचना इनमें से कौन सी नहीं है? कामायनी, भारत भारती, आंसू, झरना। तो ये कामायनी भी इनकी रचना है, आंसू भी इनकी रचना है और झरना भी इनकी रचना है, लेकिन जो भारत भारती है वो इनकी रचना नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा भारत भारती, जो कि मैथिली शरण गुप्त की रचना है। ठीक है, तो अब इनकी प्रसिद्ध रचनाएं जो कि पूछी जाती हैं, प्रमुख रचनाएं, वो आपको याद होनी चाहिए। कामायनी जो कि इस ऑप्शन में भी थी, आंसू, झरना, लहर भी इनकी रचना है और प्रेम पथिक भी क्या है, जयशंकर प्रसाद की रचना है। अब आपको पता है उपन्यासकार भी थे और नाटककार भी थे, तो इनके प्रमुख उपन्यास भी आपको याद होने चाहिए। तो इनके तीन प्रमुख उपन्यास तो आपको याद होने चाहिए, कंकाल, तितली और ईरावती। ये क्या है, जयशंकर प्रसाद के प्रसिद्ध उपन्यास। और ईरावती जो है इनका अधूरा उपन्यास है। कैसा उपन्यास है? अधूरा। ठीक है, तो आपको याद होना चाहिए ईरावती कैसा उपन्यास है, इनका अधूरा उपन्यास है। ये सारी इनकी अगर जानकारी आपको देखनी है तो मैंने इनकी स्पेशल छायावादी युग की वीडियो बनाई है एक स्पेशल तौर पर, आपको देख लेना। यहाँ आई बटन में उसका लिंक दे रखा है, उसमें सारे जो छायावादी युग के प्रसिद्ध लेखक है उनकी सारी जानकारी मैंने उनकी रचनाएं और उनसे संबंधित सारी जानकारी दी है। ठीक है, अब आपको पता ही है एक नाटककार भी थे, तो इनके प्रमुख नाटक से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, क्योंकि ये काफी फेमस यानी प्रसिद्ध लेखक थे छायावादी युग के, जयशंकर प्रसाद और महादेवी वर्मा। ठीक है, ये दो छायावादी युग के बहुत ही प्रसिद्ध लेखक हैं और लेखिका हैं, तो आपको इन दोनों के बारे में सारी रचनाएं और कम से कम इतनी रचनाएं जो मैं आपको दिखा रहा हूं इतनी तो याद होनी चाहिए। ठीक है, जयशंकर प्रसाद के नाटक कौन से? स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त और चंद्रगुप्त। ध्रुव स्वामिनी, ये बहुत ही आईएमपी है, बहुत बार पूछा गया है। ध्रुव स्वामिनी किसका नाटक है? जयशंकर प्रसाद का। और ऐसे ही पूछा गया ध्रुव स्वामिनी क्या है, तो क्या है? नाटक है इनका। क्या है? नाटक। ठीक है, एक घूंट, सज्जन, राज्यश्री, आजाद शत्रु, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आजाद शत्रु पूछा गया, आजाद शत्रु किसका? जयशंकर प्रसाद का। और विशाख। ठीक है, तो ये नाटक भी आपको याद होने चाहिए, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुवस्वामिनी, एक घूंट, सज्जन, राज्यश्री, आजाद शत्रु और विशाख, ये किसके नाटक है सब? जयशंकर प्रसाद के। और जिसमें इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? भारत भारती, क्योंकि ये इनकी रचना नहीं है। किसकी है? मैथिली शरण गुप्त की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो इस प्रकार से मैं आपको पूरा डिटेल में समझाते चलूंगा, भले ही थोड़ा वीडियो लंबा जरूर होगा लेकिन आपको बहुत ज्यादा जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। निम्नलिखित में से कौन सी रचना रामधारी सिंह दिनकर की है? अब रामधारी सिंह दिनकर की कौन सी रचना है, ठीक है, तो चलिए ये ऑप्शन के सहित मैं आपको बताता हूं कौन कौन किसकी रचना है। तो साकेत जो रचना है वो मैथिली शरण गुप्त की है, यानी रामधारी सिंह दिनकर की नहीं है। यामा जो रचना है महादेवी वर्मा की है। कुरुक्षेत्र जो रचना है वो ही है रामधारी सिंह दिनकर की। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कुरुक्षेत्र, रामधारी सिंह दिनकर। और चिदम्बरा, जिसके बारे में मैंने आपको पार्ट वन में बताया था, चिदम्बरा किसकी है? सुमित्रा नंदन पंत की, जिसके लिए सुमित्रा नंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ अड़सठ में, चिदम्बरा के लिए, ठीक है। तो ये किसकी है? सुमित्रा नंदन पंत की। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कुरुक्षेत्र, जो कि रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। अब राधारी सिंह दिनकर की प्रमुख रचनाओं के बारे में आपको बता दूं, रामधारी सिंह दिनकर की कौन कौन सी हैं। हुंकार, कुरुक्षेत्र, जो कि इस क्वेश्चन का आंसर था। हुंकार भी आपको याद रखनी है। उर्वशी, ये बहुत ही आईएमपी है, बहुत बार पूछी गई है उर्वशी, और जिनके लिए इन्हें क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ बहत्तर में। किसे मिला था? रामधारी सिंह दिनकर को, उर्वशी के लिए। किसके लिए? उर्वशी के लिए, ठीक है। कुरुक्षेत्र, उर्वशी, हुंकार, रेणुका। रेणुका भी किसकी रचना है? रामधारी सिंह दिनकर की। रसवंती, रसिमरथी, परशुराम की प्रतीक्षा और नील कुसुम, ये सब रचना किसकी है? रामधारी सिंह दिनकर की। तो आपका सर इतनी तो याद नहीं, कम से कम आपको ये पांच रचना याद होनी चाहिए, हुंकार, कुरुक्षेत्र, उर्वशी, रेणुका और रसवंती। ये पांच रचना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उनमें भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है उर्वशी, जिनके लिए इन्हें क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार। किसे मिला था? रामधारी सिंह दिनकर को। किस भाषा में? हिंदी भाषा में, ठीक है। कब मिला था? उन्नीस सौ बहत्तर में। निम्नलिखित में से कौन सी रचना महादेवी वर्मा की नहीं है? अब महादेवी वर्मा की कौन सी रचना नहीं है, ठीक है। हुंकार, तो अभी मैंने बताया था हुंकार किसकी थी? हुंकार तो थी रामधारी सिंह दिनकर थी। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हुंकार ही इनकी रचना नहीं है। दीपशिखा, नीरजा, रसिम, ये सब किनकी रचना है? इनकी है। किसकी है? रामधा सॉरी महादेवी वर्मा की। और रसिम रथी अगर होता तो रामधारी सिंह दिनकर की थी। और खाली रसीम किसकी है? रश्मि, सॉरी रश्मि, रसीम नहीं रश्मि, तो ये किसकी है? महादेवी वर्मा की, ठीक है। तो महादेवी वर्मा के बारे में भी प्रमुख रचना आपको याद होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो ये क्वेश्चन आपको याद होना चाहिए, आधुनिक मीरा इन्हें कहा जाता है, महादेवी वर्मा क्या कहा जाता है? आधुनिक मीरा, ठीक है। जैसे कि प्रकृति के सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? सुमित्रानंदन पंत को। काव्य का कठिन काव्य का प्रेत किसे कहा जाता था? केशव दास को। तो ऐसे ही आधुनिक मीरा किसे कहा जाता है? महादेवी वर्मा को। इनकी जो प्रमुख रचना है यामा, इनके लिए इन्हें क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था उन्नीस सौ बयासी में। किसके लिए? यामा के लिए। किसे मिला था? महादेवी वर्मा को, ठीक है। दीपशिखा इन्हीं की रचना है, जो कि ऑप्शन में भी देखा था। नीरजा भी किसकी है? महादेवी वर्मा की। निहार भी किसकी है? महादेवी वर्मा की। रश्मि महादेवी वर्मा। संध्या गीत महादेवी वर्मा। सांधनी साधिनी भी किसकी है? महादेवी वर्मा की। अगर इन रचनाओं को आपको याद करना है लॉजिक के साथ, तो मैंने आपको डिटेल में जो वीडियो बनाई है उसमें जाके देखिएगा, छायावादी युग में मैंने आपको सारी रचनाओं की ट्रिक सहित याद करने का तरीका बताया है, ठीक है। और उनसे संबंधित पूरे फैक्ट्स भी मैंने आपको बताए। ये वीडियो सिर्फ आपके रिवीजन और आपको क्वेश्चन आंसर टेस्ट लगाने के लिए सारी चीजें आपको याद हो जाए, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना हरिवंश राय बच्चन की नहीं है? यानी कि हरिवंश राय बच्चन की कौन सी रचना नहीं है? मधुबाला, कर्मभूमि, मधुबाला, मधुशाला, मधुकलश। तो मैंने आपको उस वीडियो में बताया बहुत आसान तरह से, जिसमें भी मधु बढ़ करके आ जाए और मधुबाला, मधुशाला, मधुकलश, ये तीनों रचना इनकी है। किसकी? हरिवंश राय बच्चन की, जो कि अमिताभ बच्चन के पिताजी हैं, ठीक है। लेकिन कर्मभूमि जो रचना है वो किसकी है? प्रेमचंद की है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कर्मभूमि, ठीक है। तो कर्मभूमि इनकी रचना नहीं है, ठीक है, किसकी है? प्रेमचंद की, ठीक है। चलिए हरिवंश राय बच्चन से संबंधित कुछ रचनाएं देख लेते हैं। तो इनकी प्रमुख रचना एक है क्या भूलूं क्या याद करूं, हरिवंश राय बच्चन, क्या भूलूं क्या याद करूं। और ये तीन रचनाएं मधुशाला, मधुबाला और मधु कलश, ये तीनों आपको याद होनी चाहिए। निशा निमंत्रण, निशा निमंत्रण भी किसकी है? हरिवंश राय बच्चन की। एक प्रमुख रचना आपको याद रखनी है दशवार के सौपन तक, दशवार के सौपन तक, ठीक है, दशवार के सौपन तक, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में इस रचना के लिए इन्हें प्रथम सरस्वती पुरस्कार मिला था। ये भी हिंदी का काफी अच्छा पुरस्कार है जो कि भारत का है, भारतीय पुरस्कार है सरस्वती पुरस्कार। तो ये मिला था सबसे पहले हरिवंश राय बच्चन को इस रचना के लिए दशवार से सौपन तक, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे में। कौन सा पुरस्कार? सरस्वती पुरस्कार। उन्हें क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार। लेकिन ज्ञानपीठ पुरस्कार बड़ा होता है, ये थोड़ा छोटा लेवल का होता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है किसे मिला था पहला सरस्वती पुरस्कार? हरिवंश राय बच्चन को, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी रचना महादेवी वर्मा की नहीं है? अब फिर महादेवी वर्मा की कौन सी रचना नहीं है? मेरा परिवार, स्मृति की रेखाएं, माटी की मूर्तें या अतीत के चलचित्र। तो मेरा परिवार इनकी रचना है, ठीक है। स्मृति की रेखाएं भी इनकी रचना है। माटी की मूर्तें ये रचना इनकी नहीं है, क्योंकि ये रचना माटी की जो मूर्तें हैं यह रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है, माटी की मूर्तें। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। यानी कि मेरा परिवार, स्मृति की रेखाएं, अतीत के चलचित्र तो महादेवी वर्मा की रचना है, लेकिन माटी की मूर्तें इनकी रचना नहीं है, क्योंकि इसमें क्या पूछा है? नहीं वाला पूछा है, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा? माटी की मूर्तें। किसकी रचना है माटी की मूर्तें? राम वृक्ष बेनीपुरी, ठीक है। चलिए महादेवी वर्मा की ये भी रचना देख लेते हैं। तो मेरा परिवार किसकी है? महादेवी वर्मा। पथ के साथी ये भी किसकी है? महादेवी वर्मा, ठीक है। अतीत के चलचित्र महादेवी वर्मा, स्मृति की रेखाएं महादेवी वर्मा और गिल्लू महादेवी वर्मा। मैंने आपको बताया था जयशंकर प्रसाद और महादेवी वर्मा छायावादी युग के बहुत ही प्रसिद्ध लेखक और लेखिका हैं, इसी वजह से इनकी रचनाएं कुछ ज्यादा हैं। और इन्हें किस रचना के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो वो मिला था यामा के लिए। आपको याद रखना किसके लिए मिला था? यामा, ठीक है। यामा के लिए क्या मिला था इन्हें? ज्ञानपीठ पुरस्कार, ठीक है। कब मिला था? उन्नीस सौ बयासी में, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अपनी खबर, कौन सी? अपनी खबर रचना के रचयिता कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर नागेंद्र, पांडे बेचन शर्मा उग्र या अमृत राय, ठीक है, अमृत राय, ता होना चाहिए अमृत राय, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा अपनी खबर के लेखक कौन है? पांडे बेचन शर्मा उग्र, ठीक है, पांडे बेचन शर्मा उग्र, ठीक है। तो आपको देखो इसका मैं लॉजिक बताता हूं, छोटा सा लॉजिक है, आपको याद रखना है। जब भी कोई व्यक्ति अपनी खबर सुनता है, कोई अच्छी खबर सुनता है या कोई खुशी की खबर सुनता है और कोई आके उसे बताता है, तो वो क्या हो जाता है? पहले सुनने के लिए क्या होता है? बेचैन, ठीक है। और जब उसे बताया जाता है तो क्या हो जाता है? शर्मा जाता है। वो क्या जाता है? शर्मा जाता है। तो बस याद रखना है, अपनी खबर सुनने के लिए क्या होते हैं हम? बेचैन होते हैं, और सुन के क्या कर जाते हैं? शर्मा जाते हैं, ठीक है। तो आपको बहुत आसान तरह से याद हो जाएगा, अपनी खबर, बेचैन होते हैं, बेचैन शर्मा, ठीक है, बेचैन शर्मा। अमृत राय जिनकी एक प्रसिद्ध रचना है, आपको याद रखना है, कमल सॉरी कलम, इसमें मुझे डाउट होता है, कलम का सिपाही, ठीक है, कलम का सिपाही, ठीक है, किसकी रचना है? अमृत राय की, ठीक है, कलम का सिपाही, ठीक है, अमृत राय। और जिसमें जो जीवनी बताई गई है वो बताई गई है प्रेमचंद की। किसकी बताई गई है? प्रेमचंद की जीवनी इसमें बताई गई है कलम के सिपाही में, ठीक है। ये इसकी रचना आपको याद रखनी है, कलम का सिपाही किसकी? अमृत राय की, ठीक है। चलिए अब मैं पांडे बेचन शर्मा की आपको प्रसिद्ध रचनाएं बताता हूं कौन कौन सी हैं। तो प्रसिद्ध रचना आपको याद रखनी है अपनी खबर, पांडे बेचन शर्मा, ठीक है। चंद हसीनों के सब खतूत, चंद हसीनों के खतूत, ये भी किसकी है? पांडे बेचन शर्मा। दिल्ली का दलाल, दिल्ली का दलाल, पांडे बेचन शर्मा। बधुआ की बेटी किसकी है? पांडे बेचन शर्मा। शराबी, ठीक है, तो शराबी भी क्या रहता है? हमेशा बेचैन रहता है, तो आप याद रखना है शराबी बेचन शर्मा, ठीक है। दिल्ली का दलाल, तो दलाल भी हमेशा दलाली मारने के लिए क्या रहता है? बेचैन रहता है, और जब उसकी दलाली की पोल खुलती है तो क्या जाता है? शर्मा जाता है, बिल्कुल सरल है। तो दिल्ली का दलाल किसकी है? पांडे बेचन शर्मा, ठीक है। चंद हसीनों के खतूत, अब जो कुछ लेडीज जो होती हैं वो अपने आप को ज्यादा ही वो करती हैं, तो पहले तो अपने लिए वो ब्यूटी के लिए कुछ ज्यादा, और ज्यादा ही ब्यूटी में अगर कोई उनकी इंसल्ट करे तो क्या हो जाती है, या ज्यादा कोई नामरी मर्द क्या हो जाती है, शर्मा जाती है कहीं। तो आपको याद रखना है ये सब किससे है? पांडे बेचन शर्मा की, ठीक है। और अपनी खबर से तो मैंने आपको जोड़ना लिंक बता ही दिया। तो इस प्रकार के लिंक मैंने आपको उन वीडियो में बताया जो डिटेल में कराई है, तो बहुत आसान तरह से आपको याद हो जाएंगी सारी रचनाएं। तो बस आप उन वीडियो को जरूर देखिएगा, ऊपर आई बटन में लिंक है और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उनके लिंक हैं, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी रचना आगे की नहीं है? सूरज का सातवां घोड़ा, कितनी नावों में कितनी बार, आंगन के पार द्वार, शेखर एक जीवनी। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि सूरज का सातवां घोड़ा, ये इनकी रचना नहीं है। अब इनकी नहीं है तो किसकी है? ये रचना है धर्मवीर भारती की। सूरज का सातवां घोड़ा किसकी है? धर्मवीर भारती की। कितनी नावों में कितनी बार, ये बहुत इनकी प्रसिद्ध रचना है।
इनकी आगे की। अब आगे का पूरा नाम भी आपको याद होना चाहिए, तो आगे का पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद बादशाह आज्ञ। ये पूरा नाम भी कभी कभी पूछ लिया जाता है कि जो आज्ञा इनका पूरा नाम क्या है, सच्चिदानंद हीरानंद बादशाह आज्ञ। प्रमुख रचना इनकी कितनी नावों में कितनी बार के लिए इन्हें क्या मिला था, ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। इन्हें भी क्या मिला था, ज्ञानपीठ पुरस्कार। तो ज्ञानपीठ वाले कौन हो गए, आज्ञ, रामधारी सिंह दिनकर, महादेवी वर्मा और सुमित्रा नंदन पंत। इन चारों को क्या मिला है, ज्ञानपीठ पुरस्कार, आपको याद रखना, ठीक है। तो आंगन के पार द्वार, ठीक है, किसकी है, आज्ञ की, सच्चिदानंद हीरानंद बादशाह आज्ञ, मैं शॉर्ट में बोलूंगा आज्ञ, ठीक है। शेखर एक जीवनी किसकी है, आज्ञ की। बाबरा अहेरी, बाबरा अहेरी किसकी है, आगे की। नदी के द्वीप किसकी है, आगे। अपने अपने अजनबी आगे कितनी नावों में कितनी बार किसकी है, आगे की। ये आपको बहुत आईएमपी याद रखनी है, कितनी नावों में कितनी बार, और आंगन के पार द्वार और शेखर एक जीवनी, ये तीन रचना तो आपको याद होनी चाहिए, आंगन के पार द्वार, शेखर एक जीवनी और कितनी नावों में कितनी बार, ठीक है। तो ये किसकी है सब, सच्चिदानंद हीरानंद बादशाह आगे की, और इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, कब मिला था, 1978 में, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी रचना के लिए रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? तो अभी मैंने आपको पीछे बताया है, इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में टाइप कर कर दें। क्वेश्चन नंबर 18 का, किस को, किसके लिए कौन सी रचना, उर्वशी, कुरुक्षेत्र, रेणुका, हुंकार, इनमें से किसके लिए इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, ठीक है। तो यहां से ये मैं आपको डार्क कर दे रहा हूं क्योंकि इस क्वेश्चन को मैंने आपको पहले समझा चुका हूं, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी रचना सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की नहीं है, यानी कि जो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचना नहीं है इनमें से चारों में से, ठीक है। तो चिदम्बरा, परिमल, अनामिका, कुकुरमुत्ता। तो चिदम्बरा जो रचना है इनकी नहीं है, क्योंकि ये किसकी है, सूर्यकांत त्रिपाठी, त्रिपाठी निराला की नहीं बल्कि सुमित्रा नंदन पंत की है। कौन सी, चिदम्बरा, जिसके लिए इन्हें क्या मिला था, ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। किन्हें, सुमित्रा नंदन पंत को। कब मिला था, 1968 में, ठीक है। आपको याद ये सारी फैक्ट्स रखने हैं, ठीक है। परिमल सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, अनामिका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और कुकुरमुत्ता भी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। चलिए इनकी प्रमुख रचनाएं देखते हैं। तो अनामिका जो कि आपको ऑप्शन में भी थी, अनामिका किसकी है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। परिमल भी किसकी है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अपरा किसकी है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। नए पत्ते किसकी है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अणिमिका सॉरी अणिमा, अणिमा भी किसकी है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। कुकुरमुत्ता किसकी है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ठीक है। गीतिका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। अगर इनको याद रखना है तो मैंने आपको बता ही रहा हूं, डिटेल वाली वीडियो में जाकर देखिएगा, बहुत अच्छी तरह से मैंने चार पार्ट्स बनाए हैं हिंदी साहित्य के, छायावादी करके सारे युग मैंने उसमें कंप्लीट कर दिए हैं, ठीक है। तो आप बहुत आसान तरह से देख सकते हैं, ज़्यादा लंबी लंबी वीडियो नहीं है वो, 20 से 25 मिनट की वीडियो एक है, लेकिन बहुत हेल्पफुल आपके लिए वीडियो होगी, ठीक है दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा।
क्योंकि मैंने आपको बताया सिर्फ 10 क्वेश्चन पर, पर वीडियो में आपको ले रहा हूं ताकि आपको पूरे फैक्ट्स जानकारी मिल जाए। क्योंकि इन दस क्वेश्चनों को 10 मत समझना, इन 10 क्वेश्चनों से मैं आपको करीब 50 क्वेश्चन करा रहा हूं, क्योंकि आपको सारी जानकारी दे रहा हूं, संबंधित सारी रचनाएं बता रहा हूं, सारे फैक्ट्स बता के चल रहा हूं, ठीक है। तो एक वीडियो में आपको 10 से 50 से 60 क्वेश्चन मिल रहा है, तो ऐसी ऐसी अगर मैं आपको 10 वीडियो दूंगा तो आपको लगभग 1000 क्वेश्चन लगभग याद हो जाएंगे, ठीक है। क्योंकि 100 क्वेश्चन से आप देख सकते हो, एक क्वेश्चन से मैं 10 क्वेश्चन बनाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। निम्नलिखित में से किसको ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला, यानी जो कवि हैं इनमें से किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला था? महादेवी वर्मा को मिला था यामा के लिए, ठीक है। कब मिला था? 1982 में, ठीक है। सुमित्रानंदन पंत को मिला था चिदम्बरा के लिए, कब मिला था? 1968 में। आगे को मिला था, कब मिला था? 1978 में। कितनी नावों में कितनी बार, ठीक है, इसके लिए मिला था। हरिवंश राय बच्चन को ज्ञानपीठ नहीं मिला था, कौन सा मिला था? सरस्वती पुरस्कार मिला था। कौन सा मिला था? सरस्वती पुरस्कार, ठीक है, सरस्वती पुरस्कार मिला था। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हरिवंश राय बच्चन, ठीक है। सरस्वती पुरस्कार किसे मिला था? ज्ञान हरिवंश राय बच्चन को, ठीक है। कब मिला था? 1991 में, ठीक है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे hi fi study point को अब आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो आपको मिलती रहती है। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर कर लिया है तो आप हमारे एक दूसरा चैनल है hi fi study, hi fi news government job, hi fi news government job, जिस पे हम आपको गवर्नमेंट जॉब संबंधित सारी जानकारी देते रहते हैं। लेटेस्ट कोई जॉब आना हो, लेटेस्ट कोई पेपर रद्द होना हो, कोई भर्ती नई आनी हो या कोई पेपर होना हो, सारी जानकारी इस पे गवर्नमेंट जॉब संबंधित मिलती रहती है। कोई रिजल्ट का आना हो, सारी जानकारी इस पे मिलती रहती है। तो इसे भी आप सब्सक्राइब कर कर रख लें और साथ में बेल आइकन जरूर दबा के रख लें, क्योंकि हम इस पे अपडेट डेली बेस डालते रहते हैं जो भी गवर्नमेंट जॉब संबंधित होती हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।